नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और episode Darling Gas Agency presents the Tyson Talk Show दिल से co powered by Comsol water ionizer. दोस्तों, आज हमारा एक पॉलिटिकल एपिसोड है और हम आज एक ऐसे शख्सियत के साथ बैठे हुए हैं जिनका जो पॉलिटिकल इफेक्ट है अपने कंस्टिट्यूएंसी में, वो मेरे ख्याल से it's definitely one of the best. हम लोग अक्सर उनके बारे में सुनते रहते हैं कि ये विलेज का जो पीपल है they have completely supported him, completely supported, fully supported, सुनते रहता है हम लोग। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं Shri Kardo Nyigyor ji, honourable MLA Likabali constituency. Sir, स्वागत है आपका हमारे शो में।
Welcome.
आ, तो सर <clears throat> आ, मैं सीधा पॉइंट में आना चाहूँगा सर। पॉलिटिक्स को आपने चुना ना पॉलिटिक्स ने आपको चुना, मतलब who chose whom?
Actually politics में मेरा इतना इंटरेस्ट नहीं था शुरू से,
ऐसे सर।
लेकिन वही है कि हालात ऐसे बनते गया है कि मुझे पॉलिटिक्स में होना पड़ा। एक्चुअली मैं एक सोशल वर्कर हूँ, सोशल रिफॉर्मर हूँ और पॉलिटिक्स बोलने से मुझे आता नहीं, क्योंकि पॉलिटिक्स में आदमी लोग बोलता है कि झूठ बोलना है, जो चीज़ नहीं होता है उसको बोलना है, जो नहीं कर सकता उसको कमिटमेंट देना है, वो मेरा पास बिल्कुल नहीं, क्योंकि मैं एक सीधा साधा जो देखता हूँ उसी को करता हूँ, जो जिसको कमिटमेंट दिया उसी में स्टैंड रहता हूँ। एक मैं अपना आप को एक सोशल रिफॉर्मर, एक सोशल एक्टिविस्ट ऐसा ही मानता
तो मतलब सर, मतलब sir politics, you are a politician by chance मतलब।
हाँ, ऐसा बोलने से भी होगा।
तो सर कहानी बताइए, बाई चांस जो आपको पॉलिटिक्स में आना हुआ, ये सर कैसे हुआ?
एक्चुअली मैं ऐसा था, मैं नौकरी करता था और मेरा एक
ओके सर।
आ, बचपन का दोस्त जो कहना साहब जो गुजर गया, फॉर्मर आपका हेल्थ मिनिस्टर रहा और हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी को तीन बार रिप्रेजेंट किया।
जी। जी जी। जी।
तो मैं पांगिन में नौकरी करता था, तो इन्होंने एक मोटरसाइकिल लेकर के मेरा वहाँ आता था, बोला करता था कि चलो अपना गेंसी में काम का स्कोप निकला है आरडब्ल्यूडी में, चलो काम करेगा।
हम्म।
तो मेरा कोई दिलचस्पी नहीं था, कोई इंटरेस्टेड नहीं था, कोई रुचि नहीं था।
ओके।
लेकिन इन्होंने जीत किया, चलो बहुत प्रॉफिट है। तो मैंने छुट्टी लेकर के गेंसी चला गया और वहाँ का जे ए को मिला, बात किया।
हम्म। जी।
तो थर्टी थाउजेंड जैसा मैंने इन्वेस्ट किया उसी वर्क में, उस ज़माना में।
<laughs> उस जमाने में सर। ये सर कौन सा साल का बात होगा?
ये आपका 1991-92 का बात है।
Okay, almost thirty five years back.
तो मैंने जहाँ थर्टी थाउजेंड इन्वेस्ट किया, मुझे एक लाख से भी ज़्यादा बिल मिला, मतलब सेवेंटी थाउजेंड का करीब।
वाह।
मेरे ख्याल आज का दिन में वो सेवन लैक्स का कोई वैल्यूएशन में आएगा।
जी जी।
तो मैंने सोचा है कि अरे इतना अगर प्रॉफिट है तो क्यों नौकरी करेगा। उस ज़माना में नौकरी हमारा सैलरी भी बहुत कम था।
जी बिल्कुल।
तो मैंने नौकरी को इस्तीफ़ा दे दिया और गेंसी में आ गया, वहाँ सेटल होकर के बैठ गया।
जी।
तो वहाँ बैठे बैठे तो वही उसी काम में लगा है।
जी।
तो जो एक्स्ट्रा काम था, जो सोशल वर्क था, हम लोग का मुपिन है, वहाँ का सेक्रेटरी, प्रेसिडेंट, कोई एक एक्टिविटीज़ होता है तो मुझे लगाता था लोग, आपको ही इसको करना, करना है।
ओ, जी। गालों में जैसे सर मिर्गा बन गया आप।
हाँ।
<laughs>
तो उसका बाद में फिर हमारा ज़माना में तो ये कांग्रेस ही एक ताकतवर पार्टी था।
जी जी।
तो कांग्रेस पार्टी ने बोला है कि आपको, क्योंकि मेरा थोड़ा पढ़ा लिखा ठीक था, तो मुझे जॉइंट सेक्रेटरी बनाया, वाइस प्रेसिडेंट बना ब्लॉक कांग्रेस कमेटी का, उसका बाद फिर सेक्रेटरी बना।
जी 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 बिल्कुल।
ऐसा करके फेमस होते गया। अरे ऐसा एक आदमी है Kardo Nyigyor है, डिटन कार्दो, क्योंकि दो कार्दो था मेरा वहाँ में, एक मेरा चाचा था, वो भी एक बहुत फेमस वाला था।
हम्म। जी। ओ, ओके।
तो इन्होंने वाइस प्रेसिडेंट भी बन, बना अंचल समिति का। तो मुझे इसलिए डिटन कार्दो बोला करता था, क्योंकि मैं डिटन बस्ती से हूँ, वो सीबे बस्ती से था।
जी।
तो ऐसा करके फेमस होते गया। पंचायत का चुनाव आया तो हमारा ज़माना में फिर ग्राम पंचायत से शुरू करना था।
जी। जी।
ग्राम पंचायत मेंबर से अंचल समिति मेंबर, फिर अंचल समिति मेंबर से जिला या तो वाइस प्रेसिडेंट, फिर वहाँ से डिस्ट्रिक्ट में जाके डिस्ट्रिक्ट वाइस प्रेसिडेंट, ऐसा था।
जी।
तो शुरुआत जो है आप ग्राम से ही स्टार्ट करना पड़ेगा, ग्राम जीपीएम, ग्राम पंचायत मेंबर से, ऐसा था।
और आपने सर ग्राम से ही शुरू किया?
तो मैं अंचल समिति मेंबर बनने के लिए निकला था, लेकिन वही है कि मेरा जो सेम नाम, मेरा चाचा, इन्होंने भी नौकरी रिजाइन करके वो टीचर था सीबे वाला, वो भी आ गया।
सिबे वाला।
तो वो मेरे हमसे सीनियर था।
जी।
तो सब लोगों ने रिक्वेस्ट किया है कि आप इनको सपोर्ट करो।
जी।
तो वो जा कर के अंचल समिति में वाइस प्रेसिडेंट बनने का स्कोप है। तो मुझे ग्राम पंचायत मेंबर में पाँच साल बैठना पड़ा और तो मेरे ख्याल 1992 से 97 तक।
ओ, जी।
फिर 97 में आपका पंचायत डिफंग 2003 तक तो कोई पंचायत का एक्टिविटीज़ नहीं, इलेक्शन नहीं, कुछ नहीं। तो 2003 में जब पंचायत चुनाव आपका सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को इम्प्लीमेंट किया अरुणाचल में, उस ये ज़माना में आपका रिमा ताई पुतिया मिनिस्टर हुआ करता था,
हम्म। जी। जी जी। Home minister.
Home state home minister. तो इन्होंने बोला है कि आपको जिला परिषद मेंबर लड़ना है।
हम्म।
तो किसी को भी मतलब सेकंड में रखा नहीं, एकदम सिंगल डिसाइडेड कि यही हमारा आने वाला पंचायत चुनाव में जेडपीएम का कैंडिडेट बनेगा।
हम्म।
इसको फॉर्चुनेट बोलेगा, अनफॉर्चुनेट बोलेगा। हमारा गेंसी जो टेन गेंसी अंचल समिति जिला परिषद का क्षेत्र था वो वुमेन रिजर्वेशन में गिरा।
ओके। जबकि चॉइस आपको ही करके रखा था।
तो हम हाँ उसमें अगर मुझे टिकट देता तो आज जो स्थिति बना है विधानसभा का वही सेम स्थिति था।
जी। अ,
मतलब मुझे मालूम नहीं, जब जब मैं चुनाव में जाता है तो एकदम मेरा रास्ता क्लियर होता है।
जी।
जब भी मुझे कोई ऐसा मतलब लड़ने का कुछ बोलेगा तो खुद ब खुद लाइन ठीक होता है। ये एक भगवान का एक करिश्मा भी, एक लीला भी हो सकता है या लोगों का एक विश्वास भी है।
जी।
तो जब रिजर्वेशन आ गया तो मैंने सरेंडर कर दिया। मंत्री साहब को बोला सर आप किसी को चुनिए, मैं भी सपोर्ट करेगा।
हम्म।
तो मंत्री साहब ने बोला नहीं आपका क्या और आपका पत्नी का क्या बात बराबर है, आपका पत्नी को ही हम लोग टिकट दे देते हैं।
हम्म। वाह।
फिर इनको टिकट दिया। तो अनफॉर्चुनेट ये हुआ है कि हमारा वहाँ में एक यही मारा मैडम, मैडम ने दो बार विधानसभा चुनाव भी लड़ चुका, हालांकि अनसक्सेसफुल रहा।
जी। जी।
और मैडम जो है चीफ इंजीनियर तखरमारा साहब का धर्म पत्नी।
ओके।
तो जब वो फील्ड में आ गया तो हम लोग को ऐसा हलचल हो गया कि हम लोग कोई बैलेंस नहीं है। तो वो लोग कहाँ, हम कहाँ।
Suddenly.
लेकिन ट्वेंटी वन वोट का डिफरेंस था जब काउंटिंग करके देखा था तो बहुत मतलब क्लोज मार्जिन।
Oh my goodness. Hmm.
मेरे ख्याल से मेरे लिए एक फॉर्चुनेट था कि उस ज़माना में अगर हम लोग जिला बन जाता तो आज एमएलए शायद नहीं भी बनना था, क्योंकि एक आदमी का एक्सपेक्टेशन है, पंचायत में करने कुछ नहीं है।
Oh. जी। जी।
तो ऐसा करके उसमें हम लोग चुनाव हारा 2003 में।
But only with 21 votes जबकि ऑपोजिशन जो है जैसे आपने कहा from a well to do family ओके
21 vote difference only 21। हाँ, बहुत स्ट्रांग था, बहुत ही स्ट्रांग था। हाँ, उसका बाद में फिर 2003 से 2000 आपका 8 में पंचायत का चुनाव फिर आया। उस समय फिर कहना साहब एमएलए रहा।
जी।
तो इन्होंने फिर बोला है कि आपको पंचायत चुनाव लड़ना है, अब अंचल समिति का चेयरपर्सन बनना है, जेडपीएम हम लोग को एक सीनियर आदमी को बना देगा। हमारा टीचर रहा ताकिन मारा साहब, कहना साहब का भी टीचर रहा, अभी भी है।
ओके जी।
तो इन्होंने ताकिन मारा साहब ने जेडपीएम बना और मैं जो है अंचल समिति का चेयरपर्सन बना।
जी।
उसके बाद फिर 2013 में नेक्स्ट चुनाव पंचायत का, तो उसमें मंत्री साहब जो कहना साहब उस समय हेल्थ मिनिस्टर रहा।
जी। जी जी।
तो इन्होंने बोला है कि आपको ही इस बार जेडपीएम टिकट दिया जाएगा और आप तैयार रहना है।
जी।
तो मुझे कांग्रेस का टिकट दिया गया था, उस मतलब उस ज़माना का जो रूलिंग था, रूलिंग पार्टी का टिकट था, तो आसानी से जीता। तो नहीं नहीं, ये जेडपीएम बना।
फ़र्स्ट टाइम oh सॉरी सॉरी या ZPM yes
हाँ, जेडपीएम बना। मैं ग्राम पंचायत बना, अंचल समिति मेंबर बना, फिर अंचल समिति का चेयरपर्सन बना और ये 2013 में जेडपीएम बना,
जी। मतलब सर जेडपीएम तो पहली बार ही आपने ओके
पहले बार बना। तो उसका बाद में कहना साहब का कार्यकाल जो है 2019 मतलब 2019 को खत्म होना था।
जी।
इनका देहांत जो है आपका 2017 को हुआ।
जी जी।
तो मेरा कार्यकाल था 2018 तक। तो मैंने उसको रिजाइन करके पंच, आपका असेंबली इलेक्शन में आना पड़ा। और कहना साहब का एक, मैं इनका ब्लेसिंग से, इनका लीगेसी को लेकर के आज एमएलए हूँ।
बाई इलेक्शन
इन्होंने हमारा सीएम साहब को ऐसा बोला है कि सर मेरा फैमिली से सिंपैथी वेब में आप किसी को टिकट नहीं देना है, मेरा मिसेज, मेरा भाई और मेरा परिवार का कोई भी मेंबर हो। <clears throat> क्योंकि इन्होंने बोला था, मुझे भी बताया था, मैंने बहुत लोगों को देखा सिंपैथी वेब में दे देता है और बाई इलेक्शन में जीत, जीतने में तो जीता देता है, फिर लास्ट में जा कर के आखिर हारना पड़ेगा। जब हारेगा तो मतलब फैमिली जो है कोई हालत मतलब बहुत ही ख़राब हो जाता है इकोनॉमिकली, क्या क्या डिटोरेटेड होकर के फैमिली कहीं का नहीं रहता है।
हम्म। एग्जैक्टली जी जी। जी।
मैं इस चीज़ को सामना सामना करने नहीं देना चाहता हूँ अपना परिवार को। जब मैं था तो पॉलिटिक्स था, मैं नहीं तो वो लोग शांति से जीने देना, ऐसा था।
जी जी जी
तो इन्होंने सीएम साहब को, हमारा पार्टी प्रेसिडेंट उस समय तापिर गाव साहब थे, तो सारा को बोला है कि अगर आप लोग किसी को मेरे तरफ से बनाना है तो मेरा जेड पी एम को बनाना है, क्योंकि ये एक सीधा साधा एक कमिटेड ऐसा एक लीडर है, आप उसको लेकर के गवर्नमेंट चलाने में भी कोई तकलीफ नहीं होगा, क्योंकि एक सिंगल कमिटेड आदमी है और लोग उसको चाहता है हमारा अपना क्षेत्र में भी।
जी। हम्म। जी।
ऐसा करके हमारा पेमा खांडू सर का ब्लेसिंग से मुझे भाजपा का टिकट मिला, रूलिंग पार्टी का, और हम लोग चुनाव आसान, एकदम बहुत आसानी से जीता।
जी। ओ
तो मैं, मेरा इलेक्शन 18 को बोलने से भी होगा, मैंने ओथ टेकिंग किया था 2017 का 26 दिसंबर को एंड में।
बिल्कुल एंड में सर।
तो उसका बाद फिर 19 मार्च में इलेक्शन डिक्लेयर हुआ और मैं बहुत मतलब एक्सपेक्ट किया था कि, कि जब बीजेपी में ज़्यादा दिन नहीं रहा मुझे टिकट मिला, अब तो बीजेपी टिकट से ही मैंने एमएलए बना, तो 19 में मेरा टिकट में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, मेरा ऐसा सोच था।
जी जी।
लेकिन जब टिकट का लिस्ट आया तो मेरा नाम नहीं है, तो सिटिंग एमएलए का नाम नहीं, तो बहुत मायूस हुआ, लोगों में एक आक्रोश देखने मिला, एक नाराज़गी देखने मिला भाजपा का ऊपर में।
अरे सिटिंग एमएलए का नाम नहीं है। वाओ।
ये, ये आप लोग एक साल का एमएलए बनाया, फिर दूसरा चुनाव आया तो आप लोग उसको डिस्कार्ड कर दिया, तो ये तो ठीक नहीं है करके एक लोगों में सबने बोला है कि मैं तो एकदम टू बी फ्रैंक मैं नहीं लड़ना चाहता था, क्योंकि एक साल का इलेक्शन है, सारा ताकत उसी में चला गया, अभी कोई गॉड फादर है नहीं और टिकट नहीं मिला तो अकेला लड़ना पड़ेगा।
हम्म। जी। जी जी जी। ओ, जी। हम्म।
लेकिन लोगों ने बोला है कि नहीं, आपको लड़ना है, हम लोग साथ है, कोई पैसा हम लोग को नहीं चाहिए, उल्टा हम लोग कंट्रीब्यूट करेगा, क्योंकि इलेक्शन में पैसा जाता है, ऐसा नहीं कि लोगों को बता, ऐसा नहीं, लॉजिस्टिक में ही ज़्यादा चला जाता।
हम्म। ऑब्वियसली लॉजिस्टिक्स है ये है जी एग्जैक्ट
हमारा लोग यहाँ ईटानगर में है, उसको यहाँ से ले जाना, फिर लेके आना, इनका खाना पीना, फिर इलेक्शन पोस्टरिंग करना, और जब एक महीना का आपका कैंपेनिंग करना, उसमें बहुत पैसा खर्चा होता है।
ले ले जाना है जी। हम्म। जी। कैंपेन। एग्जैक्टली सर।
तो वो पास वो पैसा तो मेरा पास है नहीं, लेकिन लोगों का एक विश्वास था, एक जन आंदोलन जैसा था, एक लोगों का एक ताकत था, तो मुझे 19 में फिर जिताया पीपीए टिकट से।
हम्म। वाह। ओके।
फिर पीपीए में देखा है तो मैं अकेला एमएलए बना, कोई नहीं बना, एक सिंगल रीजनल पार्टी का एमएलए।
हाँ सर। जी।
तो असेंबली में देखा है तो मुझे वो कॉर्नर में बैठने देता है जहाँ कि आप लोग का कैमरा भी नहीं पहुँच पाता है। और एक सिंगल आदमी होने का साथ साथ मेरा आवाज़ तो बहुत ही कम सुनाई देता, उस टाइप का असेंबली में फील होता है। तो मैंने पार्टी को बोला, सीएम साहब को बोला, मैं तो भाजपा का आदमी था, भाजपा का एमएलए था, आप लोगों ने 19 में टिकट नहीं दिया तो मुझे मजबूरन वहाँ जाना पड़ा।
जी बिल्कुल जी। और वहाँ जाके भी जीता कंफर्टेबली।
हाँ जी था। तो, तो अभी आप लोग मुझे पार्टी में ले आना है, मैं भी जाना चाहता हूँ। तो पार्टी भी एक अच्छा एक वो रिस्पॉन्स किया, बोला है कि हाँ आपको तो डिप्राइव किया गया था, कोई कारण तो नहीं बता पाएगा और आप आना चाहते हैं तो आपके लिए दरवाज़ा खुला है। तो मैं भाजपा में मार्च करके आज भाजपा का एमएलए हूँ।
हम्म। वाह।
और ऐसा करते करते अभी आ रहा हूँ। और अभी आपने बोला लोगों का एक, एक अच्छा वेव है, एक, एक मतलब एक एक, एक एक बस्ती में अभी आप लोग को गिन के बताने से भी मेरा बस्ती को आप लोग को पता नहीं चलेगा।
जी वो तो दिखता है सर, आ, जितने भी दोस्त थे सर मेरे वहाँ पे। हम्म।
एक एक गांव में दो फैमिली, तीन फैमिली, ऐसा सिर्फ नहीं है, सारा मतलब 80-90% पूरा सपोर्ट करके आज का दिन में मैं तो बस ज्वाइनिंग ही ज्वाइनिंग करा रहा हूँ।
जी देखता हूँ जितने भी।
कोई कोई बस्ती तो 100% होगा, जैसे कांकू हेडक्वार्टर है 100% है, हिमे बस्ती जो कि बहुत ही आपका बड़ा बस्ती आपका फुटहिल एरिया में 100% है, शिविर जैसा पोलिंग स्टेशन वहाँ में 100% है।
हम्म। जी जी जी।
तो वैसा ऐसा करके मतलब एक लोगों का एक, एक क्या बोलेगा, एक विश्वास है। और मैं शुरू में आप लोगों को बोला है कि मैं तो झूठ नहीं बोलता हूँ, बस जिस चीज़ को करना है उसी को करता हूँ। इसी में एक कॉन्फिडेंट है लोगों में, हाँ ये आदमी को अगर हम लोग एमएलए बना देगा तो हमारा एरिया में भी विकास होगा और हम लोग को भी एटलीस्ट मतलब जो एमएलए का तरफ से जो बेनिफिट मिलना चाहिए वो मिलेगा, ऐसा एक एक्सपेक्टेशन है।
वो तो
उसी का साथ मैं भी कायम रहता हूँ।
बिल्कुल। An entire life's journey in 15 minutes ना, 15 मिनट में शुरुआत से लेके अभी तक का सर ने बिल्कुल बताया ना। एंड सर एक कॉम्प्लीमेंट मैं सर को ज़रूर देना चाहूँगा। See generally politicians are perceived to be very clever and then बातों में घुमाने वाले होते हैं, but I must tell you sir, I think आप सच में भी ऑनेस्ट है। <laughs> ऐसे मेरे ख्याल से दर्शकों को भी लगेगा he is, he is so honest ना। प्रॉफिट मिला काम कर लिया, इस तरह की बातें एक पॉलिटिशियन के मुंह से सुनाई नहीं देता है ना। So you know I don't need to tell you much, नहीं तो फिर सपोर्टर घोषित कर देंगे हमको, but we all can see sir that honesty is definitely there. Now, uh, sir, coming, <clears throat> coming to your constituency, sir, Likabali constituency sir, जैसे कि आपने कहा एक फुटहिल कंस्टिट्यूएंसी है, आसाम के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, तो sir what are the disadvantages और advantages of it being a foothill और border district sir, border constituency?
Merit तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन डीमेरिट ज़्यादा है, क्योंकि तकलीफ ज़्यादा है।
Honestly sir तकलीफ ज़्यादा है सर।
वहाँ जब मैं एमएलए जस्ट नया नया बना था तो, और मेरा इलेक्शन में भी ये लोग प्रोटेस्ट किया था, बाई इलेक्शन में, हमको नहीं बोल के गवर्नमेंट को।
जी। ओके।
वहाँ में आपका फुटहिल मतलब कांको, कांको सर्कल है, हाँ।
ये okay, no no road no vote, yes, हाँ कांकू में हुआ था।
तो वहाँ का इन मतलब इंटेलेक्चुअल एक ग्रुप था, तो इन्होंने बोला है कि जब तक तो हमारा यहाँ रास्ता नहीं बनेगा तब तक तो हम लोग वोट नहीं देगा, नो रोड नो वोट, ऐसा एक स्लोगन था सर।
हम्म,
तो आपका चार अंचल ग्राम पंचायत का अंचल सेगमेंट का वोटिंग नहीं हुआ, वॉलंटरीली ये लोग वोट नहीं किया,
हुआ ही नहीं सर, एक्चुअली में दिए दिया ही नहीं वोट,
नहीं दिया, नहीं दिया। उसका वो रिपोल भी नहीं कराया गवर्नमेंट, क्योंकि एक वॉलंटरी वो है। तो ऐसा करके बहुत ही मतलब एक पेटिटिक कंडीशन, एक हॉरिबल कंडीशन था लोगों का।
मतलब
तो जब मैं जीत के आया, आ, आने का साथ साथ मैंने गवर्नमेंट को पार्श्व किया कि देखिए लोगों में एक सचमुच में एक समस्या है जिन्होंने जो नो रोड नो वोट जो क्लेम किया है ये बहुत ही जस्टिफाइड है।
जी जेन्युइन
तो उस सम, उसी समय में उसका P M G S Y का प्रपोजल भी चल रहा था, मतलब लकीली वो फॉर्चुनेटली वो भी प्रपोजल टू थाउजेंड एटीन का एटीन में ही चल रहा था।
जी।
तो गवर्नमेंट को मैं राइट टाइम में अप्रोच किया तो गवर्नमेंट जो है उसको अप्रूव कर दिया।
हम्म, ओके,
आपका Likabali से लेकर के लास्ट जहाँ कामले डिस्ट्रिक्ट का बाउंड्री दूर पाए 65 किलोमीटर यहाँ से लेकर के एक ही साल में मतलब सेम फाइनेंशियल ईयर में उसको सैंक्शन कराया पैकेज सिस्टम करके।
वाओ सर,
तो अभी वो रास्ता उसको बनाने में भी हम लोग को बहुत ही मतलब क्या बोलेगा वो फॉरेस्ट, आसाम फॉरेस्ट का दखल अंदाज, आसाम पुलिस, पुलिस का, फिर वहाँ का लोकल, आसाम का लोकल रेसिडेंट्स, रेसिडेंट्स का, तो बहुत कुछ मतलब हम लोग को तीन साल में कंप्लीट करना था, लेकिन ये फाइव इयर्स जैसा लगा, क्योंकि बीच बीच में डिस्टर्बेंस, गाड़ी को लेके चला जाता है, बनाने नहीं देगा, कॉन्ट्रैक्टर को भी बहुत नुकसान होना पड़ा।
बहुत सारे इश्यूज है सर।
लेकिन हम लोग उसको डिस्कस कर करके मैंने आसाम चीफ मिनिस्टर को भी मिला गुवाहाटी में जा कर के, तो करके अभी तो रोड कंप्लीट हो गया। तो ये एक राहत है, वहाँ का कंप्लीट हो गया, वहाँ का लोगों के लिए बहुत एक बड़ा राहत है।
ओ सर अभी कंप्लीट हो गया। वाह।
तो उससे पहले तो आप आसाम से ही जा कर के एक एक बस्ती में जाना है, फिर ऐसा आके फिर दूसरा गली से जाके पहुंचना है।
ओके।
आसाम तक तो रास्ता ठीक है, जब हमारा अरुणाचल का पोर्शन आएगा तो रास्ता कोई पक्का तो है नहीं, कीचड़ से होकर के आपको जाना है। ऐसा ऐसा जगह था कि आप जूता खोल करके फिर नदी को पार करना है, ऐसा था।
हम्म। अरे।
तो वहाँ का लाइफ इसलिए मैंने हॉरिबल बोला है कि आसाम वाला बोलता है कि ये हमारा टेरिटरी है। 1951 notification Government of India basing on the report of Bordoloi committee.
Bordoloi.
Bordoloi was the chief minister of Assam, one man committee था।
One man committee.
तो उसको बेस करके इनका बाउंड्री तो ऊपर में है, पहाड़ से है, जितना प्लेन है हमारा है। फिर उसको रिजर्व फॉरेस्ट घोषित करके रखा है। तो फॉरेस्ट आकर के वो लोग को हरासमेंट करता है, इवेक्शन करता है। तो इसमें थोड़ा सा एक रिलीफ इसलिए वो लोग को मिला था कि गुलाब बोरबोरा बोल के आसाम में एक चीफ मिनिस्टर था और हमारा यहाँ में पी के थोंगन साहब था।
जी।
इन दोनों ने 1978 में एक स्टेटस को एग्रीमेंट साइन किया। वो स्टेटस को में ऐसा लिखा है कि जहाँ डिस्प्यूटेड एरिया है यहाँ कुछ कंस्ट्रक्शन नहीं करना है, लोग जैसा बैठा है ऐसा ही बैठने देना है, और so long boundary dispute settle नहीं होता है तो यहाँ में कोई इविक्शन नहीं करना है।
ओ,
ऐसा करके उसी स्टेटस को को ही मेंटेन करके लोग बैठ रहा था।
हम्म।
तो डीमेरिट ही डीमेरिट है, इसमें मेरिट का कोई पॉइंट नहीं है। मेरिट बोला जाए तो यही होगा कि आसाम थोड़ा सामने है, पैदल चल के उधर चला गया तो आगे जाके गाड़ी मिला और आसाम में जाकर मार्केटिंग किया, और कहीं जाना होगा तो भी थोड़ा पैदल आएगा और फिर वहाँ का गाड़ी पकड़ेगा, ऐसा था।
थोड़ा मार्केटिंग। जी।
लेकिन मेरिट तो बहुत कम था। उसका बाद अभी तो हम लोग फिर हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट जो नरेंद्र मोदी जी का सर, सरकार और अमित शाह जी हमारा यूनियन होम मिनिस्टर है, तो उनका डायरेक्शन से नॉर्थ ईस्ट का जितना भी चीफ मिनिस्टर है सबको बोला है कि आप लोग अपना इंटर स्टेट जो बाउंड्री है उसको टिक करना है।
जी जी। हम्म हम्म हम्म। ओ इंस्ट्रक्शंस आर फ्रॉम सेंटर.
हाँ, इंस्ट्रक्शन वो दिल्ली से आया। तो हमारा अरुणाचल का तो पॉजिटिव रिस्पॉन्स था, क्योंकि हमारा पेमा खांडू सर तो बहुत ही मतलब एक अच्छा आदमी है और चीज़ को समझता है, एक पॉजिटिव डायरेक्शन में लेके जाता है।
जी।
बाकी स्टेट का रिस्पॉन्स मुझे इतना मालूम नहीं, हमारा मेघालय का वो आसाम और ना ये मेघालय बॉर्डर भी अब तो सम एक्सटेंट मेरे ख्याल किया है, लेकिन नागालैंड और मिजोरम का मेरे ख्याल से वो पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं है। लेकिन हमारा अरुणाचल में ट्वेल्व रीजनल कमेटी बनाया था, एक एक डिस्ट्रिक्ट में एक एक रीजनल कमेटी।
जी। जी जी।
हमारा लोअर सियांग में आपका वो बागरा साहब हमारा गालो का जो गार्जियन मिनिस्टर है वो चेयरमैन रहा, और यहाँ का जो फुटहिल का एमएलए सब उसका मेंबर रहा।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म हम्म। Okay sir.
हम लोगों ने बहुत बार मीटिंग कर चुका, फील्ड विजिट भी किया, धेमाजी में मीटिंग किया, गुवाहाटी में किया, ईटानगर, गुवाहाटी में दो बार ईटानगर में करके अभी बाउंड्री को भी हम लोग अप टू एट्टी परसेंट हमारा क्षेत्र में सेटल हुआ, ऑलमोस्ट सेटल हुआ।
Wow almost almost wow.
तो अभी फिर आज एक लेटर मिला है कि गवर्नमेंट से, चीफ सेक्रेटरी से, चीफ सेक्रेटरी बोला है कि उसको अभी मतलब मैपिंग करने के लिए surveyor general of India, government of India से आ रहा है आदमी, वो लोग आके उसको, हम लोग तो एक लाइन एक दिखाया, लेकिन अभी टेक्निकली वो लोग आकर के उसको मैपिंग करके अरुणाचल आसाम को भी सेटल करने वाला है।
जी जी जी। हम्म हम्म हम्म।
अगर ये सेटल होता है, हाँ ये अगर सेटल होता है, एक फाइनली एक सॉल्यूशन आ जाता है, तो आसाम के लिए भी बहुत ही अच्छा है और अरुणाचल के लिए भी अच्छा है, क्योंकि उसमें एनक्रोचमेंट का जो क्वेश्चन है वो नहीं आएगा।
मतलब फाइनली सॉल्यूशन निकलेगा सर। हम्म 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 हम्म। जी।
आसाम बोलता है कि ये तो हमारा बाउंड्री ऊपर में है, आप हम मेरा ज़मीन को एनक्रोच करता है। फिर हमारा लोगों का काउंटर क्लेम ये है कि अरे हम तो बहुत पहले से यही बैठा हैं, तो आप जो है मेरा ज़मीन को छीनना चाहता है।
ये सदियों से।
तो ये मिसअंडरस्टैंडिंग का वजह से ना हम लोग वहाँ में परमानेंट स्ट्रक्चर कर सकता है, ना आसाम कर सकता है। कोई आसाम का स्ट्रक्चर करने शुरू करने से हम लोग जा कर के उसको बोलता है कि नहीं आपको नहीं बनाना, स्टेटस को मेंटेन करना है, फिर आसाम वाला ऐसा करके बहुत है। लेकिन अभी सेटल होने का बाद में उल्टा हम लोग भी अगर आसाम में कुछ प्रॉब्लम है तो अरुणाचल गवर्नमेंट का पैसा दे करके वो हम लोग काम करा सकता है, और अरुणाचल आसाम गवर्नमेंट भी अरुणाचल में पैसा दे करके करा सकता है, उसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा, क्योंकि बाउंड्री डिफाइन है, ये आपका ये मेरा।
हम्म। वाह।
तो बोथ स्टेट के लिए तो बहुत ही अच्छा होगा। आगे जा कर के फुटहिल जो है एक अच्छा जगह बनेगा मेरे ख्याल।
हाँ तो सर पॉलिटिकल बातें तो बहुत की हमने, तो सर चलिए थोड़ा सा आ, आपका जो बचपन था वो कैसा गया? बिकॉज़ जनरली हमारी जो ऑडियंस है वो जब कोई you know influential आदमी को मिलता है तो हमेशा एक होता है कि बचपन में कैसे था। तो सर आपने बचपन के बारे में बताइए sir, how was your life in Gensi?
मेरा बचपन को बोला जाए तो क्या बोलेगा, बहुत ही प्राइमेटिव था। जब हम लोग पढ़ा करता था तो हमारा एरिया में कहाँ गाड़ी चलता था और हम लोग गाड़ी देखने के लिए बहुत तरसता था, मतलब ज़िंदगी में गाड़ी देखा नहीं है।
<laughs> अरे।
गेंसी से हमारा शिवर जो है, आज तो मिडिल स्कूल हो गया, जब हम लोग पढ़ रहा था तो प्राइमरी स्कूल था।
<laughs>
45 किलोमीटर का दूरी, उसको पैदल चलना है।
ओ my goodness.
तो जब हम लोग क्लास वन टू में पढ़, जब पढ़ रहा था तो कहाँ उधर पैदल चल के गेंसी नहीं पहुँच पाए। तो हम लोग सोचता था कब गेंसी जाएगा, गाड़ी देखने मिलेगा, ऐसा था। तो एक बार मैंने एक दोस्त का साथ चला गया और गेंसी में हमारा सर्कल ऑफिसर का एक जीप हुआ करता था उस ज़माना में।
हाँ, पुराना जमाना।
तो मेरा एक बहुत इंटरेस्ट था कि हम जैसे भी गाड़ी देख के आना है। अनलकीली वो गाड़ी जब मैं गेंसी पहुंचा तो था नहीं, कहीं चला गया, एक ही गाड़ी था।
मतलब एक ही गाड़ी था पूरा।
तो हम लोगों ने वहाँ जा कर के ढूंढा है गाड़ी का वो जो पहिया कैसे होता होगा उसको देखेगा।
My goodness.
आज तक तो मैं उसे नहीं बोल सकता हूँ कोई ऐसा स्थिति रहा। तो मैंने स्कूलिंग जो है सीबीआई प्राइमरी स्कूल से किया क्लास फाइव तक।
Hmm. Okay.
फिर class six nineteen I think that was nineteen eighty, class six admission Gensi middle school में किया। आज तो हायर सेकेंडरी स्कूल बन गया।
जी जी जी।
वहाँ क्लास एट तक पढ़ा। तो जब एट तक पढ़ते पढ़ते फिर स्कूल में भी तो स्टूडेंट यूनियन क्या है ये सब होता है ना, स्कूल का मॉनिटर।
हम्म हम्म हम्म।
तो जब मैं क्लास सिक्स में एडमिशन लिया था तो मुझे हॉस्टल का असिस्टेंट मॉनिटर बनाया
वाह, क्लास सिक्स।
सिक्स में, जबकि एकदम न्यू कमर्स था।
वही तो बिल्कुल।
उसका बाद में जब क्लास एट में चला गया तो फिर मॉनिटर में कॉन्टेस्ट किया तो मैं एक बूथ से हार गया।
<laughs> अरे पहले अ, एक वोट से हरा फिर ट्वेंटी वन वोट, मतलब मार्जिन कम रहता है आपका ना।
और मेरा एक दोस्त था, इनको मिला, तो मार्जिन बहुत कम। फिर लोगों ने बोला है कि अब स्कूल में करना है। स्कूल में मेरा एक दोस्त था, जनरल सेक्रेटरी के लिए बहुत ही इंटरेस्टेड था।
हम्म।
तो इन्होंने मुझे रिक्वेस्ट किया कि मुझे जनरल सेक्रेटरी बनना है, आप असिस्टेंट जनरल सेक्रेटरी बन जाओ। फिर मैंने असिस्टेंट जनरल सेक्रेटरी बना और दोस्त को सेक्रेटरी बना दिया। आज वो टीचर है, बारह रीजन में पोस्टिंग है।
ओ,
फिर हमारा वहाँ में एक येगो बांगो स्टूडेंट, मतलब गेंसी एरिया स्टूडेंट यूनियन टाइप का एक येगो बांगो स्टूडेंट यूनियन था।
जी जी जी।
तो जब मैं क्लास एट में पहुँच गया तो मुझे फिर येगोबांगो स्टूडेंट यूनियन का वाइस प्रेसिडेंट बनाया।
ओ
लेकिन वो टर्म को मैंने कंप्लीट करने नहीं मिला कि क्लास एट पास करके मैं सीधा चला गया हूँ आसाम में, डिब्रूगढ़ में।
ओ जी ओ।
मेरा स्कूलिंग जो है आपका नाइन टेन जो है डिब्रूगढ़ में मैंने किया।
जी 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 सर कौन सा school Dibrugarh?
School Saint Boniface Bible school था, लेकिन वो स्कूल जो है रिकॉग्नाइज नहीं था, तो उसको डॉन बॉस्को का थ्रू एग्ज़ाम देता था और एफिलेटेड तो डॉन बॉस्को स्कूल था जो है बिशप हाउस करके अभी भी है, लेकिन स्कूल अभी नहीं है।
ओके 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 ओ डॉन बॉस्को डिब्रूगढ़। जी।
तो वही है कि थोड़ा सा डोमेस्टिक प्रॉब्लम रहा तो मैंने स्कूल को कंटिन्यू नहीं कर सका, मैं नौकरी करने निकल गया।
ओ मतलब सर क्लास टेन के बाद आप सब हैं।
हाँ हाँ, मैं नहीं पढ़ सका।
But sir I must tell you लगता नहीं है कि सर आप आई मीन this is मेरे लिए थोड़ा सा सरप्राइजिंग था because the way you speak sir honestly it doesn't seem like कि आपने मतलब
और हाँ, हाँ, लोगों का यही कहना है। मुझे तो लोग पूछता है कि आप कौन सा कॉलेज से ग्रेजुएशन किया है, आपका यूनिवर्सिटी कौन रहा, ऐसा पूछता है।
एग्जैक्टली सर
तो हाँ, मेरा वही है कि मेरा लर्निंग में मेरा बहुत ही इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट था।
पूछेगा सर आपको। ओके
आज भी सीखता हूँ। और जब पढ़ रहा था उस समय में मेरा पास वो ये वही रहेगा कि उसको क्या ट्रांसलेट करना है, क्या करना है, किस चीज़ को क्या बोलता है, मेरा मतलब एक वो अलग से एक इंटरेस्ट था।
हम्म जी
तो उसे कर कर के कर कर के आज जो है ऐसा स्टेज पे आ गया है कि जो यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट नहीं जानता है, मैं इस चीज़ को जानता हूँ।
एग्जैक्टली <laughs> और उसमें सर अलग मज़ा है ना, जो आपसे ज़्यादा क्वालिफाइड है, जब आप उससे ज़्यादा जानते हैं तो मज़ा अलग आता है ना सर।
हाँ, हाँ, हाँ।
<laughs> ये बात तो है बट I mean ना, मैं कहता रहता हूँ कि पीपल who are successful ना, आप देखिए वो बचपन से मेहनती होगा या तो उसका अंदर कुछ एक जज्बा होगा हमेशा सीखने का ना। अभी तो मैं मतलब ये हर एपिसोड में मैं बोल बोल के ना इट्स वेरी नॉर्मल, मतलब मैं जस्ट रुकता रहता हूँ sir. Actually I always wait कि कब वो सेलिब्रिटी का तरफ से कुछ इंस्पायरिंग वाला चीज़ निकलेगा। अभी जैसे सर ने बताया ना, forty five kilometres they used to walk, he would walk just to see a car. आज देखिए विधायक बन के हमारे सामने बैठे हुए हैं and I have to say like he is a very learned man ना। क्वालिफिकेशन तो वो तो चलता रहता है, but you are so learned ना सर। तो बचपन ऐसा गया आपका। एंड then sir अभी we have come to the almost to the end of the show. मैं सर आपसे ये पूछना चाहूँगा, Kardo Nyigyor जी अभी तो फ़िलहाल विधायक हैं, आगे सर कौन कौन से रूप में आपको देख, देखने को मिलेगा सर हम लोग?
मेरा तो जो एमएलए बना ये तो आउट ऑफ ड्रीम था।
जी
मैं एमएलए बनेगा, हाँ सच में मैं एकदम आपको दिल का बात बताता हूँ कि मैं एमएलए बनेगा, मेरा कोई प्लानिंग नहीं था।
सच सच में सर?
और मेरा आगे तो मेरा दोस्त ताकतवर एक लीडर था, कहना सर जो है, तो इनका आगे कौन जीतेगा।
हम्म। कहना सर
तो मेरा कोई प्लानिंग नहीं है हम एमएलए बनेगा। तो जब वो मरने का बाद में मुझे रिकमेंड करके चला गया, मुझे पार्टी टिकट मिला, वो खुद रिकमेंड करके, तो ये मेरे लिए तो बहुत बड़ा चीज़ है।
he himself recommended. Wow.
लेकिन मेरा एक जिन ज़िंदगी में एक वो रहा कि जब मैं ग्राम पंचायत मेंबर रहा तो भी मेरा एक सेटिस्फेक्शन रहा, हाँ मैं एक पब्लिक का एक फिगर बन गया। जब अंचल समिति मेंबर बना था तो अरे अंचल समिति का चेयरपर्सन बना था तो ये तो बहुत बड़ा पोस्ट है।
मतलब सर छोटा से आपका स्मॉल ड्रीम्स।
डिस्ट हाँ स्मॉल ड्रीम्स है, लेकिन जिस पोस्ट को मिलता हूँ इसी में मैं सेटिस्फेक्शन रहता हूँ।
वाह।
वो एक डिस्ट्रिक्ट में चला जाता है, आपका जिला परिषद मीटिंग में एक ऑफिशियल मेंबर है, तो एचओडी पूरा आपका वेस्ट सियांग का जितना एचओडी से उसका साथ बैठेगा, वहाँ का चेयरमैन चेयरपर्सन, हाँ पूरा एक साथ था।
हम्म। जी। हम्म, और हाँ सर, आपके ज़माने में वेस्ट सियांग वाज अनडिवाइडेड ना, तो आपको आलो जाते रहना पड़ता था।
हम लोग ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी फोर ये था अंचल समिति चेयरपर्सन और इतना जेड पी एम भी था, बड़ा डिस्ट्रिक्ट था, तो एक सेटिस्फेक्शन मिलता था कि काम करने का।
वाह, बड़ा डिस्ट्रिक्ट ना सर।
फिर जे जेड पी एम बना तो मैंने सोचा है कि ये मेरा ज़िंदगी का आखिरी यही होगा, मैं इससे आगे नहीं जा पाऊँगा।
<laughs>
लेकिन वही है कि भगवान का एक ब्लेसिंग बोल बोलना पड़ेगा कि हाँ एमएलए बनने मिला, फिर नेक्स्ट टर्म मिलेगा नहीं मिलेगा ऐसा सोचा था, तो फिर नेक्स्ट टर्म भी बना। अभी फिर ट्वेंटी फोर में देखा है तो रास्ता तो साफ है, सब लोगों का एक एक अच्छा, जैसा आप देखिए जैसे सेंगो ताईपुरिया जैसा चुनाव लड़ा था, इन्होंने आज मेरा साथ है।
हम्म, वो भी पब्लिक का वजह। जी। जी जी जी। ओके।
एक मोलाम दिनी है, बाई इलेक्शन में कांग्रेस टिकट से लड़ा था, वो आज मेरा साथ है, मुझे याद साथ दे रहे हैं। और मीमार न्यूदो नाइनटीन में कांग्रेस पार्टी से चुनाव लड़ा था, बहुत अच्छा खासा वोट मिला था इनको, आज वो जैसा नेता मेरा साथ है।
हम्म। हम्म।
और हमारा वहाँ में आ, चार जेड पी एम है, उसमें से एक जेड पी सी भी है।
जी। हम्म।
चार में से तीन हम मुझे साथ दे रहे हैं, मतलब आज का दिन तो कल हो सकता है कि चार भी मेरा साथ हो जाए।
वही।
और जितना मेरा ग्राम चेयरपर्सन है, मैंने कैलकुलेट करके देखा है तो टोटल मेरा कॉन्स्टिट्यूएंसी का ग्राम चेयरपर्सन दो ही सिर्फ मेरे साथ नहीं है, बाकी सब 98% मेरे साथ है।
हम्म, बाकी सब।
तो रास्ता साफ है। तो यही है कि बस जहाँ तक मुझे रास्ता ठीक लगेगा वहाँ तक चलेगा। उसका बाद जब लोगों का जो एंटी इनकम्बेंसी बोलता है और लोगों में एक विश्वास कम हो गया, तो हम अपना आप से बस निकाल के खेती बाड़ी करेगा, बागान करेगा, दूसरा को मौका देगा, आप लोग करो।
हम्म, हम्म, जी जी एंटी
और हम जिस पोजीशन में बैठता है उसी पोजीशन में मुझे बहुत कंफर्टेबल लगता है।
हम्म।
जैसे अभी लोग बोलता है कि अब सीनियर है, गालों का चीफ पेट्रन है, अब मंत्री बनना है, मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं।
जी।
हमको एमएलए बन के काम करने में ज़्यादा अच्छा रहेगा मंत्री बनने से, क्योंकि आप मंत्री बनेगा सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगा, सब गालों का गार्जियन बन जाएगा।
जी।
तो अपना कॉन्स्टिट्यूंसी को डेवलप करना है हमको, वही है कि काम करने के लिए गवर्नमेंट साथ देना है और हमको स्कीम देना है, अपना एरिया को डेवलप करना है। जैसे हम लोग अभी सीजी हेडक्वार्टर को शुरू कर दिया है, अभी थोड़ा सा मतलब वो एनजीटी का इंजेक्शन लगा के रखा है, लेकिन ये भी मेरे ख्याल जल्दी ख़त्म हो जाएगा, सारा चीज़ ठीक ठाक है National green tribunal में।
जी। National green tribunal.
तो ये सब होने के बाद हम सीजी को ऐसा एक मेरा सपना है कि एक Arunachal में एक मॉडल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर और हमारा गालों का एक सेंटर ऑफ एक्सेलेंस, सब एक मतलब एक प्राउड फील करे करने तक मतलब ऐसा करने का मेरा एक मतलब एक प्लानिंग है।
Model. वाह जी।
तो ये सब करने का बाद में फिर हम लोग एक रास्ता वहाँ से आपका पासीघाट से होकर के आ, ईगो दारी होकर गारू होकर हमारा गेंसी शिवरित होकर के या कामले डिस्ट्रिक्ट तामेन बोल के एक जगह है ना, दापोरिजो रास्ता, वहाँ ज्वाइन करके ईटानगर आने का हम लोग एक प्रपोजल डाला है।
हम्म हम्म, जी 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 तमिल। वाह
हम लोग छः एमएलए ने उसको साइन करके सीएम साहब को दिया और सीएम साहब ने कॉन्सेप्ट पेपर के लिए भी डिपार्टमेंट को बोला, सारा रिपोर्ट आ चुका है। अभी उसको मीटिंग करके मेरे ख्याल ये रूट अगर फाइनल करके एक मिडिल कॉरिडोर हमारा वहाँ से गुजरता है तो लोगों में इतना मतलब आपका बेनिफिट एडवांटेज तो अनगिनत होगा।
हम्म हम्म हम्म, जी। वही तो।
तो ये सब काम करना है, उसको करके लोगों का दिल जीतना है, तो लोग बनाते रहेगा। और मेरा क्या काम है, दूसरा तो है नहीं, इतना ओल्ड एज में तो नहीं है, अभी भी काम करने का समय है।
जी। बिल्कुल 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 सर।
और उसको करने का बावजूद भी लोग बोलेंगे कि ना आप बैठ जाओ, खुशी खुशी आराम से बैठ जाएगा। मेरा यही है, मेरा सोच बहुत ही मतलब मतलब छोटा है, मतलब ऐसा नहीं कि
इंग्लिश में सर बहुत चिल्ड वाला पर्सनालिटी है आपका।
हाँ।
वेरी कूल, एक बहुत चिल्ड आउट वाला पर्सनालिटी है। तो दोस्तों जैसे जैसे बात कर रहा हूँ, ऑनेस्टली स्पीकिंग लग नहीं रहा है कि कोई पॉलिटिकल, पॉलिटिशियन से बात कर रहा हूँ ना। The way ही, uh, जैसे Nyigyor सर एकदम आराम से है, मतलब एक्चुअली लगता है कि आराम से है ना। तो सर हम हमारे शो के एंड में आ चुके हैं। मैं आपसे बस एक ही दरख्वास्त करना चाहूँगा सर, जो हमारे जो यंगस्टर्स हैं, जो जिन्होंने आपकी जो आपकी तरह का कंडीशन में होगा वो लोग, I mean they, आपने जब when you started studying sir, तब, अ, परिस्थितियाँ बहुत ही तकलीफ थी, तो ऐसे वाला को एनकरेज करने के लिए सर आप ऑडियंस को कुछ कहना चाहेंगे?
हम्म, हाँ। हाँ, ये मैं लोगों को एक बताना चाहता हूँ, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ। हमारा लोगों का एक सोच बहुत ही शॉर्ट साइटेड है। आज ही हमको चाहिए, कल चाहिए। ज़िंदगी ऐसा नहीं होगा। एक टॉलरेंस चाहिए, अपना टेम्पर को कंट्रोल करना पड़ेगा और अपना जो अपना चाहत को कंट्रोल करना पड़ेगा। और भगवान में एक विश्वास रखना है कि हाँ आज मैं तकलीफ मिल रहा हूँ ज़रूर, लेकिन कल जा कर के मुझे एक अच्छा मौका मिलेगा, भगवान मुझे बराबर मौका देगा।
होप नहीं छोड़ना है सर।
हाँ, एक अपना एक्सपेक्टेशन, अपना एक होप जो है रखना है। हमारा लोगों में क्या होता है कि एक चीज़ क्या उसमें फेलर हो गया तो दारू पीना शुरू कर देता है, तो मेरा तो ज़िंदगी बर्बाद है, मैं क्या करेगा, ऐसा करके अपना ज़िंदगी को भी बर्बाद कर देता है। ऐसा नहीं, अपना जो भी काम है, खेती करता है तो भी बस हम इस चीज़ को करना है, इस चीज़ को अच्छा से करना है, प्रोडक्शन ज़्यादा करना है, हम इसी से खाना है। कोई बिजनेस करता है तो भी उसको ऑनेस्टी का साथ करना है।
जी।
और अगर आप पॉलिटिक्स में है तो भी एक ऑनेस्टी का साथ, एक डिसिप्लिन का साथ करना है।
जी जी।
ऐसा नहीं कि आज मैं बीजेपी में हूँ, फिर मैं मेरा एक हाफ पार्ट जो है सोचेगा हाँ कांग्रेस में थोड़ा सा ठीक है, not like that. हाँ, जहाँ में है कि बस अब ये मेरा है, ये मेरा माँ है, ये मेरा बाप है, ये मेरा मातृभूमि है, बस उसी सोच का साथ करने से भगवान सबको बराबर मौका देगा।
हाफ हार्टेड नहीं होना है सर।
मतलब एक अब रुकना पड़ेगा, आप में एक, एक इंतज़ार करने का एक ताकत आना पड़ेगा। उस चीज़ को अगर आप बनाए रखेगा तो ज़िंदगी एक दिन या तो एक दिन सक्सेस होना ही है।
हम्म,
हम लोग भी बहुत तकलीफ किया, बहुत मेहनत किया।
कभी ना कभी नहीं।
मैं मेरा नौकरी को तो मैं रिजाइन कर दिया, मेरा मिसेज भी नौकरी करती नहीं, हम लोग अपना बस्ती छोड़ के गेंसी में बैठा है, हमारा छः छः बच्चा है, सबको हम लोगों ने प्राइवेट स्कूल में पढ़ने दिया।
वाह, मेहनत।
तो मैनेजमेंट में हम लोग को बहुत तकलीफ मिला, क्योंकि एक एक बच्चा को आप स्कूल पहुंचाना, लेके आना, फीस देना।
जी।
आलो जैसा आपका बीकेबी में मेरा एक बेटी को रखा था, जेएनवी में एक बेटी को रखा था, तो वहाँ फिर हम लोग के पास गाड़ी नहीं था, फिर ऑटो से जा कर के इस लोग को देखना है, फिर रिटर्न आना है।
तो हम लोग का ज़िंदगी भी इतना मतलब इजी नहीं जो हम लोग जो मतलब जेल के आया ज़िंदगी, लेकिन हम लोगों ने हिम्मत नहीं छोड़ा। अपना जो एक्सपेक्टेशन था वो जो हम एमएलए बनेगा वो टारगेट नहीं था, लेकिन एक अच्छा आदमी बनने का, एक सोशल काम करके खुद को एक रिकॉग्निशन अपना जगह में करने, क्षेत्र में करने का, ये लेकिन मेरा पास था। तो उस हिसाब से करते गया तो आज जो है विधायक बना और लोगों के लिए काम कर रहा है और लोग जो है पसंद भी कर रहा है। तो वही है मेरा ये काम किया था, एक मैंने बिजनेस किया, शुरू किया, ये फ्लॉप हो गया, मेरा यहाँ नुकसान हो गया, मेरा ज़िंदगी बर्बाद हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है। यहाँ अगर आपका नहीं है तो वहाँ आपका लिखा है, फिर आप दूसरा जगह जाना है, वहाँ दूसरा शुरू करना है, कहीं ना कहीं आपके लिए भगवान बना कर रखा है, लेकिन उस चीज़ को आपको टच करना पड़ेगा, तब जाके आपका ज़िंदगी प्रॉस्परस होगा।
हम्म।
मैं तो इसी में विश्वास करता हूँ।
मतलब सर ने कहा जैसे कि like you know hard work करना चाहिए, पेशेंस रखना चाहिए, रुकना चाहिए, एंड देन कभी गिव अप नहीं करना चाहिए, राइट सर?
हाँ, गिव अप नहीं करना चाहिए।
गिव अप बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो बातें तो बहुत की आज एक्चुअली सुना ज़्यादा मैंने ना, it's very wonderful opportunity that I got to hear so many things. तो सर बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत सारे बातें की आपसे, मुझे तो बहुत अच्छा लगा and then I am sure audience को भी अच्छा लगा। ये सर हमारे टाइसन टॉक शो की तरफ से सर एक छोटा सा भेंट है आपके लिए sir, आशा करें आपको अच्छा लगे।
Thank you, thank you, thank you very much,
Sir please please be seated. तो दोस्तों ये था हमारा आज का एपिसोड, हमारे विधायक जी पॉलिटिकल एपिसोड, Shri Kardo, Kardo Nyigyor जी के साथ हमारा आज का ये पॉलिटिकल एपिसोड था। आ, बहुत ही अच्छी अच्छी बातें सुनी मैंने आज। Today was more like a listening day, और आशा करता हूँ आप भी सुनते रहेंगे तो आपको भी अच्छा लगेगा। Such an inspiring man, and I must say sir, very very honest and very very humble man. दिखावट वाला हम्बल नहीं, हाँ असल में हम्बल है sir. So I wish him all the best. हमारे टाइसन टॉक शो की तरफ से सर को बहुत बहुत, uh, अच्छी विशेष देना चाहूँगा।
thank you very much.
जो भी आप करें सर अच्छा करें। तो इसी के साथ दोस्तों हम आज के एपिसोड के अंत में आ चुके हैं। हमारे साथ जुड़े रहिए इंस्पायरिंग स्टोरीज देखने के लिए, एंटरटेन होने के लिए। तो आपको मिलते हैं अगले एपिसोड में। हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। I will see you on the other side. Thank you.